नमस्ते दोस्तों, अम्बिट कराइड अब्जरवेशन में आप सभी का सौगात है अकसर हमारे देश में जाती गत आधार पे आरक्षन को विरोत किया जाता है और उनका कहिना होता है कि आरक्षन या आर्थिक आधार पे होना चाहिए मतलब जो गरीब है उसको आरक्षन देना चाहिए हमारे देश में आरक्षन हटाओ की मांग तो होती आईए बड़ हमारे देश में जाती को हटाओ ये मांग कभी नहीं हुए और जिन लोगों ने मांग की ये उन्हें को आप लोग जाती वादी कहे कर पकारते हूं हमारा भारत का सविधान हमारे भारत के सविधान में दिखाए reservation, आरक्षन ये जातीकत आधार पे होना चाहिए क्योंकि इस देश में जातीकत आधार पे discrimination होता आया है ना कि आर्थिक आधार पे सोशन होते आया है बढ़ फिर भी कुछ लोग कहतें कि economic based reservation होना चाहिए ना कि caste based reservation होना चाहिए तो reservation को जो हटाने की मांग करते उनको मैं एक ही द्वर्खास करूगा कि आपको सबसे पहले जाती बाद हटाना पड़ेगा और जिस दिन इस देश से जाती बाद हटेगा उस दिन reservation अपने आप हट जाएगा अगर आपको लगता है कि इस देश से जाती बाद हट गया तो आपको इस वीडियो को ज़रूर देखना चाहिए चुप लगी बुलाओ ना या पर लगी ठाज़ा भी जो चुप लगी बुलाओ यार बुलाओ कशी कि अढ डहाए एकता का रिखना मेरा चाहतों शुली रिपर जोकरें तुमारी लिद्ध इन सबुद्ध ही मेरे दाले парिज़े चाहीर करें तुमारी लिद्ध ही फिर मेरे सभ्या मेरे व्हां सिक जेओं जाओ पर देदेखें और यह county way impact काल्भ जें कालु pasta खाया हाँ तुम्हारी इम्हत नहीं है मेरा से क्यों नी पूचा ने किसा नी तरिशा नी पूचा आप दित्य अरिया न हो जहाँ पंडि भासो आपक तैसे कालाब चीजा बोड़ो तेरा जा पौट बोड़ो खूट यह यह आधा तुम जा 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 जाने कि इसको बैच आखा अरब पंडीत रोगोट को दो मुझे हमें कोई हिरो सकता है कोई पूर्दु मंनिया रिकोर्टिंग क्या कर रहा है कुद थाने में चाती हुआ अब लुदा तुम्हाइटिंगा मेरे पेसे हापस कर दो मेरे पाइस अपस गरदो तुम जाओ नहीं काम करो क्या इट्वार इंगे तुम्हार तक कर यह बता हो मावाल अठ्टा नहीं रख़ रिगार के सामदा हुए मेरे पाइज न मैने तीस लाग्व देए हम जो पत्स माइध लाओ नाओ तो तो लाओ मैने तो मैने अपर 35 लाग पर दिये हैं मुझे दे दो पैसे वापस बोलाओ आप बोलो बोलो जितना बोलना बोलो जो लोग कहते हैं एकोनॉमिक बेस रिजर्वेशन होना चाहिए उन लोगों को एक वीडियो जरूर देखना चाहिए क्योंकि भेदभाव एक जातिकत अधार पे हुआ था ना कि आर्थिक अधार पे बंदा 35 लेक्स की लैंड घरिदता है फिर भी ओ लैंड उसे बेशने के लिए यह लोग मजबूर कर रहें ओ लोग कहे रहें कि आप हमारे बाजू में नहीं रहे सकते हैं क्योंकि आप हरी जोनों आप निचले जाती के हो हम आर्यो लोग हैं आर्यो के बाजू में आप नहीं रहे सकते हों तो भेदबाव जो है वो आर्थिक आधार पे नहीं हो रहा है, आर्थिक आधार पे तो हम सक्षम भी है, फिर भी जातीगत आधार पे वो कहे रहे हैं कि आप हमारे बाजू में नहीं रे सकते, इसलिए भारत के सविधान में री प्रेजेंटेशन मतलब प्रतिनिधीत्वा, आरक्षन का मतलब ए प्रतिनिजीत्व से रिलेट किया है ना कि गरीबी से क्योंकि आरक्षन जो है ए और कोई गरीबी हटाव प्रोग्राम नहीं है आरक्षन जो है ए प्रतिनीजीत्व को प्रस्तापित करता है और उसी से इस देश में समानता आएगी कुछ लोग के दिमाग में खयाल जरूर आएगा ये तो उत्तरा खंड के नेनिताल गाव की या वहाँ के शहर को भी गाव ही कुछ लोग कहते तो उस गाव की एबात है ये मेट्रोपॉलिटन सीडीज में नहीं होता तो एक गलत फेमी भी आप दिमाग से निकाल लीजे क्योंकि जातिवाद आपके नस नस में बहता है इसलिए तो आप जातिगत आरक्षन का विरोध करते हो आप जातिगा कभी विरोध नहीं करते मेट्रोमोनियल साइट्स पे भी आप अपनी जाति डालते हो आपको जब शादी करनी होती है तो लड़का लड़की अपने जाति में ही देखते हो फिर भी आप कहते हो कि हम जातिवाद नहीं मांगते आप जैसे पाखंडी आप जैसे लुच्चे लफंगे लोग के वज़े से ही जातिवाद इस देश में अपनी जड आज भी थमाए बेटा है इसलिए सुदर जाओ लुच्चे लफंगो